अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my YouTube channel. My name is Zameer Ali. उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये Wordpress की सीरीज़ का सेशन नंबर थ्री है। इस सेशन में जो हम डिस्कस करेंगे वो एक ओवरव्यू होगा बैकएंड या कहें dashboard इन Wordpress. हम जो Wordpress का बैकएंड यूज़ करते हैं, जो Wordpress का dashboard यूज़ करते हैं, वो उनका ओवरव्यू मैं इस सेशन में दूंगा कि कौन से ऑप्शन कहाँ पे, कौन से ऑप्शन हम क्यों यूज़ करते हैं और कौन से ऑप्शन जो है उनके क्या-क्या एडवांटेज है। ये क्विक ओवरव्यू होगा क्योंकि प्रैक्टिकल जो है वो हम आने वाले सेशन में करेंगे। और लास्ट टाइम जो हमने डिस्कस किया था वो ये था कि आप किस तरह से आप अपने लोकल सिस्टम, आप अपनी मशीन में Wordpress इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपकी सिस्टम, आपके मशीन में जो है Wordpress इंस्टॉल है तो जहाँ पे आपने इंस्टॉल किया है आपको क्या करना है, आपको वहाँ पे जो है ये सर्वर पे डबल क्लिक करना है। बेहतर यही होता है कि ये सर्वर आप क्या करें, अपने डेस्कटॉप पे रखें, तो वहाँ से आप इस सर्वर को, क्योंकि बार-बार हमें सर्वर को स्टार्ट करना होता है। बार-बार से मतलब ये है कि जब भी आप Wordpress या Wordpress का बैकएंड यूज़ करते हो तो हमें वहाँ पे सर्वर को स्टार्ट करना पड़ता है। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करते हैं कि ये बार-बार इनका यूज़ होता है तो आप ये डेस्कटॉप पे रख दें। सिंपल आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का मैसेज होगा। यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। देन आपके पास ये एक मैसेज आएगा कि आपके पास जो Wordpress सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है एक्सेस Wordpress. जैसे आप एक्सेस Wordpress पे क्लिक करेंगे तो ये आपके पास जो है Wordpress का एक्सेस मिल जाएगा। मीन्स के जो आपके पास रिसेंटली थीम इंस्टॉल है उनका ये एक लेआउट है, उनका एक आपके पास इंटरफेस है, ये फ्रंट एंड है। देन मुझे बैक एंड पे जाना है तो मैं बैक एंड के लिए क्या यूज़ करूँगा, डब्ल्यू पी माइनस एडमिन। जैसे आप इंटर करेंगे तो ये आपको एक पेज पे रिडायरेक्ट करेगा जो होगा लॉगिन। अगर आप पहले ही लॉगिन है तो ये आपको dashboard पे लेके जाएगा। अगर आप लॉगिन नहीं है तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड देंगे। यूज़र नेम और पासवर्ड वही होगा जब आपने इंस्टॉलेशन के दौरान दिया था। तो ये एक कंप्लीट dashboard है Wordpress का। अब एक क्विक ओवरव्यू लेते हैं।
ये एक टैब है dashboard के नाम से, यहाँ पे होम मिलेगा और अपडेट मिलेगा आपको। देन ये आपके पास जो बॉक्स बना हुआ है ये WordPress से रिगार्डिंग आपको ऑप्शन मिलेंगे। मींस के वेलकम टू WordPress, आपने कौन सा WordPress यूज़ किया है, कस्टमाइज़ करना चाहते हो साइट को, या आप जो है थीम को चेंज करना चाहते हो, या व्यू योर साइट करना चाहते हो। ये एक क्विक ओवरव्यू है इन शॉर्ट। हमें इनको क्या करना है, हमें इनको माइनस मीन्स के कैंसिल करना है। देन यहाँ पे आपके पास एक बॉक्स है जिसका नाम है एट अ ग्लांस। ये आपको ओवरऑल स्टेटस देता है कि आपकी साइट पे कितने पोस्ट यूज़ हो रहे हैं, आपकी साइट पे जो है कितने कमेंट्स आए हैं, आपकी साइट पे कितने पेज हैं। मीन्स के आपकी जो वेबसाइट है, आपकी जो WordPress की थीम है, उसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने, टोटल नंबर ऑफ कमेंट्स कितने और total of total number of page कितने। और आप जो है रिसेंटली कौन सा थीम यूज़ कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं बार-बार थीम वर्ड का यूज़ कर रहा हूँ ताकि आप ये चीज़ क्लियर करें कि जो WordPress है वो डिपेंडेंट होती है थीम पे, कि जो आपका फ्रंट एंड होता है वो कंप्लीट एक थीम होता है। उनको आप क्या करते हैं, उनको आप कस्टमाइज़ करते हो, अपनी मर्ज़ी के हिसाब से एक वेबसाइट, एक लेआउट डिज़ाइन करते हो। और हमें बैठ के कोडिंग नहीं करनी होती, सिर्फ जो थीम है उनको हमें चेंज करना होता है। देन आपके पास एक और बॉक्स है जिसका नाम है एक्टिविटी। अब ये एक्टिविटी क्या है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपको ये एक्चुअल बताया जा रहा है कि रिसेंट आपके पास कौन सा कमेंट है, और उसके बाद अगर आप यहाँ पे चेक करें तो ये आपके पास उस कमेंट को आप अनअप्रूव कर सकते हो, रिप्लाई कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, स्पम कर सकते हो, ट्रैश कर सकते हो या व्यू कर सकते हो। तो ये आपके पास क्या है, ये कमेंट से रिगार्डिंग आपके पास एक बॉक्स है। देन यहाँ पे आप चेक करेंगे तो ये आपके पास क्या है, एक बॉक्स बना हुआ है जिसका नाम है क्विक ड्राफ्ट। इसका मतलब है कि जब भी आप WordPress में आर्टिकल पब्लिश करते हो, हम WordPress में जो है वो आर्टिकल या आप कहें कि WordPress में जो है वो ब्लॉग्स पोस्ट होते हैं, तो वो चाहे डेली बेस पे हो या वीकली बेस पे हो, तो ऐसी कंडीशन में आप यहाँ पे कोई ऐसा आर्टिकल जो इनकम्प्लीट हो, मतलब आप चाह रहे हैं कि ये एक मैं इनकम्प्लीट आर्टिकल पब्लिश कर रहा हूँ। पब्लिश से मीन्स कि आप ड्राफ्ट में सेव कर रहे हो और उसके बाद आने वाले दिनों में आप उसको कंप्लीट करके और बाद में पब्लिश करोगे। जब कंप्लीट करके बाद में पब्लिश करोगे तो वो जो होगा, जो कंप्लीट होके पब्लिश होगा तो बाद में वो यूज़र को दिखेगा। अगर आप यहाँ पे ड्राफ्ट में सेव कर रहे हैं तो वो यूज़र को नहीं दिखेगा क्योंकि ये इनकम्प्लीट है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, इनकम्प्लीट आर्टिकल या ब्लॉग्स डिफाइन कर सकते हो। देन आपके पास एक ऑप्शन है जो है word WordPress events and news. आप जो भी WordPress का थीम यूज़ करेंगे तो उससे रिगार्डिंग मीन्स के उस थीम से रिगार्डिंग आपके पास यहाँ पे अपडेट आ सकती है या अपडेट आती है कि इस थीम से रिगार्डिंग कौन सा इवेंट है। अगर आप उनमें जो है वो एक पार्ट एक पार्टिसिपेट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। तो ये है आपके पास कि आपका dashboard क्या है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे, यहाँ पे आपके पास पोस्ट का एक ऑप्शन दिखेगा। अब पोस्ट में आपके पास क्या है कि या तो अब हम पोस्ट करते हैं, मीन्स के जो हमारे पास एक वेबसाइट होती है उनमें अगर मुझे ब्लॉग पोस्ट करना हो या मुझे एक आर्टिकल पोस्ट करना हो तो हम वो कहाँ पे, हम यहाँ पे पोस्ट करते हैं, इस ऑप्शन में पोस्ट करते हैं। अब यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिस तरह से एक जो है आपके पास आल पोस्ट। अब आल पोस्ट का मतलब ये है कि आपने जितने भी पोस्ट किए हैं उनका आपको एक स्टेटस मिलेगा और ये हम डीप में देखेंगे, लेकिन ये एक ओवरव्यू है आपको कि कौन सी चीज़ें कहाँ पे। उसके बाद मुझे एक न्यू आर्टिकल मीन्स के न्यू पोस्ट करनी है तो आप क्या करेंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। देन इस तरह से आपके पास क्या है कि अगर आप जो है पोस्ट की कैटेगरी डिफाइन करना चाहते हैं तो आप कैटेगराइज करेंगे। पोस्ट का टैग डिफाइन करना चाहते हो तो आप टैग पे क्लिक करेंगे। इस तरह से एक आपके पास ऑप्शन है मीडिया क्या। मीडिया का मतलब ये है कि यहाँ पे अगर मैं अपनी वेबसाइट में जो है कोई एक इमेज ऐड करना चाहता हूँ, कोई एक एम पी थ्री सॉन्ग ऐड करना चाहता हूँ या एक वीडियो ऐड करना चाहता हूँ, तो वो मैं क्या करूँगा, वो मीडिया में ऐड करूँगा। इस तरह से आपके पास जो ऑप्शन है वो है पेज का। अब मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी वेबसाइट में एक पेज ऐड करूँ और पेज कौन सा होगा, वो स्टैटिक पेज होगा, जिस तरह से अबाउट अस का पेज हो गया, कॉन्टैक्ट अस का पेज हो गया। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करते हैं, यहाँ पे आप पेज ऐड करते हैं। आल पेज मीन्स के जितने भी मेरे पास पेज है वो शो होने चाहिए, या ऐड पेज, एक नया पेज ऐड करें।
उसके बाद एक कमेंट्स का आपके पास टैब है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर आप जो है जितने भी आपके वेबसाइट में कमेंट्स आए उनको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। इस तरह से आपके पास एक ऑप्शन है जो है अपीयरेंस का, ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपके पास है कि आप किस तरह से थीम को इंस्टॉल कर सकते हो, अनइंस्टॉल कर सकते हो या चेंज कर सकते हो, किस तरह से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, किस तरह से आप विजिट कर सेट कर सकते हो, menu, header and theme editor. और ये जितनी भी चीज़ें ये इम्पोर्टेंट है, ये हम डीप डीप में पढ़ेंगे आने वाले सेशन में। इस तरह से प्लगइन का आपके पास एक ऑप्शन है, टैब है कि आप अगर अपनी वेबसाइट में एक प्लगइन प्लग जो ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आप अगर वेबसाइट में एक प्लग ऐड करना चाहें तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। फर्स्ट आपके पास ऑप्शन है कि जो इंस्टॉल प्लगइन है उनको आप चेक करना चाहें या न्यू आप ऐड करना चाहें या प्लगइन में जो है वो एडिट करना चाहें। इस तरह से एक आपके पास है यूज़र का। यूज़र से मतलब ये है कि आप अपनी वेबसाइट, आप अपनी जो Wordpress का एक आपके पास ब्लॉग है उनमें किसी को आप एक्सेस देना चाहते हो, चाहे वो आपका ब्रदर ब्रदर हो या आपके पास कज़न हो या आपके पास फ्रेंड हो, तो आप चाहते हैं कि मैं उस जो है फ्रेंड को या कज़न को भी एक एक्सेस दूँ अपनी वेबसाइट का, तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो कि आप उनको एक्सेस देना चाहते हैं। टूल टूल का मतलब ये है कि यहाँ से हम अपनी वेबसाइट को इंपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हो या आप एक साइट का हेल्थ चेक कर सकते हो। सेटिंग सेटिंग में हम चेक करेंगे कि किस तरह से आप जर्नली राइटिंग या रीडिंग या डिसीजन मीडिया या परमानेंट लिंक या प्राइवेसी सेट कर सकते हो, तो ये भी हम देखेंगे। ये आपके पास ओवरऑल टैब कहलाते हैं और ये हम आने वाले सेशन में देखेंगे कि किस तरह से ये टैब यूज़ होते हैं और किस तरह से हम अपनी वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं within the help of these tabs, कि आप किस तरह से आप टैब का यूज़ कर सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।